देखिए इंपॉर्टेंट question है, इसको ट्रिकी से बनाते हैं। रेलवे के एग्जाम पूछा गया, एक परीक्षा में स्पंदना ने 50 में से 22 अंक प्राप्त किए, उसे एक और परीक्षा देनी होगी, यानी दो को एग्जाम है। इसे पास करने के लिए उसे कुल मिलाकर छप्पन प्रतिशत अंक प्राप्त करने की आवश्यकता है। भाई टोटल मार्क्स में से ना छप्पन प्रतिशत अंक प्राप्त करेगा तो प्रतिशत को हम अंक में चेंज करेंगे, ठीक है। आगे देखिए, यदि दूसरी परीक्षा पचहत्तर अंक की थी, पहला परीक्षा पचास अंक का था जिसमें से बाईस अंक प्राप्त किए स्पंदना, दूसरा परीक्षा पचहत्तर अंक का है, कोई दिक्कत नहीं है, तो दूसरी परीक्षा में उसके अंक का प्रतिशत कितना था, ये नहीं जानते कि कितना अंक लाई है पचहत्तर में से, वही पहले हम पता करेंगे, उसके बाद प्रतिशत में आपका आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट वाला एग्जाम में स्पंदना पचास में से बाईस अंक लाती है। सेकेंड वाले एग्जाम में स्पंदना पचहत्तर में से कितना अंक लाई होगी ये हमको पता नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखिए, उससे एक और परीक्षा देनी होगी, ये तो पता चल गया। इसे पास करने के लिए उसे कुल मिलाकर छप्पन प्रतिशत अंक प्राप्त करने की आवश्यकता है। पहले देखते हैं कि कितना मार्क्स उसको लाना है पास होने के लिए, कितना मार्क्स उसको लाना है। तो भाई टोटल मार्क्स में से ना छप्पन प्रतिशत निकालेंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, पचास प्लस पचहत्तर, एक सौ पच्चीस मार्क्स का है। दो को एग्जाम आपका एक सौ पच्चीस मार्क्स का है। इसका छप्पन प्रतिशत करते हैं, देखते हैं कितना उसको मार्क्स लाना है पास होने के लिए। पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, चार एक कम चार, चार चार सोलह, यानी उससे सत्तर मार्क्स लाना है दो एग्जाम में, सत्तर मार्क्स लाना है दो परीक्षा में, ठीक है, पास होने के लिए, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। आगे देखिए question में क्या कह रहा था, तो दूसरी परीक्षा में उसके अंकों का प्रतिशत कितना होगा। पहले हम क्या निकालेंगे, अंक निकालेंगे कि सेकेंड वाले एग्जाम में स्पंदना कितना मार्क्स लाई है पचहत्तर में से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पहला वाला एग्जाम में तो वो पचास में से बाईस मार्क्स लेके आई थी, तो दूसरा वाला में कितना लाई होगी भाई, तो क्या कर देंगे, ये भी तो आपका मार्क्स ही है ना, सत्तर मार्क्स उसको लाना है दो एग्जाम में। एग्जाम में बाईस मार्क्स लाई है तो दूसरा वाला एग्जाम में कितना लाई होगी, तो क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है। दस में से दो जाएगा तो आठ, और इधर छह में से दो जाएगा तो चार, यानी दूसरे वाले एग्जाम में अड़तालीस मार्क्स लाई होगी। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे पूछा जा रहा है दूसरी परीक्षा में उसके अंकों का प्रतिशत बताओ भाई। देखिए दूसरा वाला परीक्षा पचहत्तर मार्क्स का था, इसमें से अड़तालीस मार्क्स लाई है, ठीक है, प्रतिशत में पूछा है तो गुने सौ कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तीन एक के तीन, तीन चौके अठारह, सोलह चौके चौसठ, ये आपका करेक्ट आंसर है। ओके, प्रैक्टिस कीजिएगा, बन जाएगा आराम से, ठीक है, थैंक यू.